प्यारे देशवासियों, नमस्ते। हम केवल कहते ही नहीं हैं, बल्कि करके भी दिखाते हैं। हमें बताते हुए बड़ा गर्व महसूस हो रहा है कि पेट्रोल की तरह डीजल को भी केवल चार महीनों में, मुझे पता है आपको आश्चर्य हो रहा होगा और भरोसा भी नहीं हो रहा होगा, केवल चार महीनों में डीजल को सौ के आंकड़े से पार पहुंचाया है। सबका साथ, सबका विकास, यही हमारा ध्येय है और इसके लिए हम प्रतिबद्ध भी हैं। साथियों, आपके मन में ये सवाल जरूर आता होगा कि तेल के दामों में इतनी बढ़ोतरी कैसे हो रही है। आपका सवाल बिल्कुल जायज है। मेरा बहुत पहले से सपना था कि जनता के पास खुद का तेल हो और इसलिए आज जब तेल के दामों में इतनी बढ़ोतरी हो रही है, मैं देख रहा हूं कि देश की जनता का खुद का तेल निकल रहा है और इसलिए केवल पेट्रोल डीजल ही नहीं, हमने अन्य तेल के दामों में भी बढ़ोतरी की है। साथियों, ये समय का पहिया है, निरंतर बढ़ता रहता है। पहिए से मुझे याद आया, मैं जब ट्रेन में चाय बेचा करता था, एक बैलगाड़ी को मैं देखा करता था। उसको आगे बढ़ाने वाले उसके दो पहिए होते थे। ये देश भी एक गाड़ी की तरह है। पेट्रोल और डीजल भी दो पहियों की तरह है और उसका बैल कौन है, ये बताने की मुझे आवश्यकता नहीं है। साथियों, कई लोग तो फिर भी कहेंगे कि देश तो फिर बैलगाड़ी की रफ्तार से आगे बढ़ेगा। साथियों, हम तो भैया बुलेट ट्रेन की रफ्तार से भी आगे बढ़ा सकते हैं, लेकिन मुझे जरा आप बताइए, जितने बुलेट ट्रेन में पहिए होते हैं, आप उनके लिए तैयार हैं क्या? साथियों, कई लोग मुझसे पूछते हैं कि ये भाव कब कम होंगे। मेरा यही कहना है कि जिस प्रकार से तेल के भाव को मैंने भाव देना कम किया है, आप भी बस भाव देना कम कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब करने के लिए भी आपको कहना पड़ेगा क्या?